Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of BAS 5 MINUTE। तो आज के बस 5 मिनट में हम बात करने वाले हैं PM PRANAM Scheme के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं ये PM PRANAM Scheme आखिर न्यूज़ में क्यों है। देखिए, रिसेंटली देश में केमिकल फर्टिलाइजर की डिमांड बढ़ती चली जा रही है, जिसे कम करने के लिए और खास करके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, यूनियन गवर्नमेंट को जो केमिकल फर्टिलाइजर होता है उस पर large scale of amount subsidy के तौर पर खर्च करनी पड़ती है। तो इस सब्सिडी अमाउंट को भी कम करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कोशिश कर रही है कि एक प्रोग्राम को लॉन्च करे जिसका नाम बताया गया है PM PRANAM Scheme. तो इस वीडियो में हम PM PRANAM Scheme से रिलेटेड सारी बातों को समझेंगे, समझेंगे आखिर PM PRANAM Scheme आखिर है क्या, फिर इसके क्या क्या फीचर्स होने वाले हैं या फिर कैसे सिग्निफिकेंट होने वाला है ये स्कीम, इन सारी बातों को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जरा हम PM PRANAM Scheme के विषय में समझते हैं। देखिए, अगर PM PRANAM Scheme की फुल फॉर्म की बात करें तो जैसा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसे बताया है कि PM promotion of alternate nutrients for agriculture management Yojana नाम बताया गया है। देखिए, नाम से ही क्लियर है कि अल्टरनेट न्यूट्रिएंट्स की बात की जा रही है for the agriculture management. Means जो एम बताई गई है स्कीम की, इसमें ये बताया गया है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कोशिश करेगी कि जो केमिकल फर्टिलाइजर के डिमांड है उसे रिड्यूस किया जा सके और इसके लिए जितने भी स्टेट हैं उन्हें इंसेंटिवाइज किया जा सके ताकि वो अपने यहाँ लेवल पे भी केमिकल फर्टिलाइजर की डिमांड को कम कर सकें। देखिए, होता क्या है, कभी लार्ज स्केल ऑफ अमाउंट जो होता है यूनियन गवर्नमेंट को, वो केमिकल फर्टिलाइजर की सब्सिडी पे खर्च करना पड़ता है। तो इसका सबसे बड़ा खर्च बढ़ता चला जा रहा है। लास्ट फाइव ईयर की अगर हम डाटा की बात करें तो डिमांड बढ़ती चली जा रही है। जैसा कि फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के लिए बताया गया है, इसमें बताया गया है कि 2.25 lakh crore rupees government of India सिर्फ और सिर्फ केमिकल फर्टिलाइजर के सब्सिडी पे खर्च करने वाली है। तो ऐसा में आप समझ सकते हैं कि एक लार्ज स्केल ऑफ अमाउंट खर्च हो रहा है। दूसरी तरफ क्या हो रही है, जो सॉइल की प्रोडक्टिविटी है वो भी कम होती चली जा रही है। तो उसे भी सेव करने के लिए ज़रूरी है कि जो हमारे केमिकल फर्टिलाइजर हैं उसके अल्टरनेट को डेवलप किया जा सके। इसी के लिए ये PM PRANAM scheme government of India लेकर आ रही है। तो अब बात आती है कि स्कीम के फीचर्स क्या हैं, आखिर ये काम कैसे करेगा, जरा इसको समझते हैं। देखिए देखिए इसमें बताया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से कि इसके लिए कोई सेपरेट बजट नहीं होगा। मीन्स सबसे सोचने वाली बात है कि मान लीजिए कोई स्कीम लॉन्च की जा रही है, उसके लिए कोई सेपरेट बजट नहीं होगा, पैसा ही नहीं होगा, तो आखिर ये जो प्रोग्राम है रन कैसे करेगा। तो ये समझना जरूरी हो जाता है कि इसके जो बजट है आखिर पैसे होंगे कहाँ से। इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक बताया है, इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए कि यूपी गवर्नमेंट को central government per year 100 crore rupees subsidy के तौर पे पैसे देती है। ऐसे में मान लीजिए कि यूपी गवर्नमेंट 60 करोड़ रुपीज़ सेविंग कर लेती है, 60 करोड़ का सेव कर लेती है, सिर्फ 40 करोड़ रुपीज़ ही खर्च करती है फर्टिलाइजर पे। तो ये 60 करोड़ के 50% मीन्स 30 करोड़ रुपीज़ यूनियन गवर्नमेंट सीधे सीधे यूपी गवर्नमेंट को ट्रांसफर कर देगी। 30 करोड़ रुपीज़ अब सीधा क्या हुआ, यूपी गवर्नमेंट का हो गया। ऐसे में 30 करोड़ रुपीज़ में से जो यूपी गवर्नमेंट है सेवेंटी खर्च करेगी उन जगहों पे जहाँ पर अल्टरनेटिव को डेवलप किया जा सके, क्योंकि डिमांड ही है कि अल्टरनेटिव न्यूट्रिएंट्स को डेवलप करना। और जो थर्टी परसेंट बच गया पैसा थर्टी करोड़ रुपीज़ में से, उसे जितने भी फार्मर हैं उन्हें इंसेंटिवाइज करने के लिए खर्च कर सकती है, ताकि उन्हें भी प्रमोट कर सके, उन्हें भी बता सके कि भाई जो केमिकल फर्टिलाइजर है वो अच्छा नहीं है, जो सॉइल है उसकी भी डिमांड, वो सॉइल की भी प्रोडक्टिविटी कम होती चली जा रही है। तो ओवरऑल तरीके से समझिए कि इस तरीके से इस फॉर्मूले पे पूरा का पूरा ये प्रोग्राम रन करने वाला है। तो अब बात आती है कि आखिर गवर्नमेंट ये लॉन्च ही क्यों कर रही है। देखिए प्रॉब्लम क्या है कि लास्ट फाइव ईयर से हम देख रहे हैं, डाटा की बात करें, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जैसा लोकसभा में बताया भी है कि जो फर्टिलाइजर डिमांड है उसकी बढ़ती चली जा रही है और उस पर जो सब्सिडीज पैसे खर्च हो रहे हैं वो भी बढ़ता चला जा रहा है। तो एक तरफ आप समझिए जहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह पर डेवलपमेंट पर खर्च होना चाहिए वहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सब्सिडी पर खर्च कर रही है। तो ये जो सब्सिडी है, जो फर्टिलाइजर डिमांड है, उसे कम करने की कोशिश की जा रही है इस प्रोग्राम के तहत, और साथ ही साथ कोशिश की जा रही है कि बैलेंस यूज ऑफ फर्टिलाइजर को डेवलप किया जा सके। नहीं तो क्या होगा, लॉन्ग टर्म में जो हमारी सॉइल है उसकी प्रोडक्टिविटी खत्म हो जाएगी और लास्ट मोमेंट पर क्या होगा, हमारी प्रोडक्टिविटी कम होगी तो हमें फिर इंपोर्ट करना पड़ेगा ग्रेन बाहर से। दूसरा नंबर क्या है कि जो फर्टिलाइजर है उसके जो केमिकल फर्टिलाइजर की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर ध्यान रखेंगे हम कि जो केमिकल फर्टिलाइजर है उसके अल्टरनेटिव को डेवलप किया जा सके, ताकि हम जो अल्टरनेट है उसे डेवलप कर सकें और अपने सॉइल है उसकी प्रोडक्टिविटी को भी बढ़ाए रख सकें। तो होप आपको PM pranam scheme से रिलेटेड सारी बातें समझ में आई होंगी। Thanks for watching.